जय श्री कृष्णा, मेरी प्यारी सी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। आज TIPS WORLD पर मैं लेकर आई हूँ आपके लिए आंवले की एक मीठी और टैंगी सी रेसिपी। आइए आपको झटपट दिखाती हूँ कि मैंने इसको कैसे बनाया है और इसके लिए आपको किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। आप एक बार इसको ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही टेस्टी होती है। इसके लिए सबसे पहले मैंने 300 ग्राम आंवले ले लिए हैं। इनको साफ़ पानी से धोकर मैंने एक कपड़े से इनको पोंछ लिया है। अब पोंछ कर मैंने इनको एक साफ़ सुथरी प्लेट में निकाल लिया है। इसके बाद आप, आप एक प्रेशर कुकर ले लीजिए, इसमें आप सभी आंवलों को डाल दीजिए। अब इसमें आप एक छोटी कटोरी पानी डाल दीजिए और 2 से 3 सीटी लगा दीजिए। आप चाहें तो इसको स्टीमर में भी स्टीम कर सकते हैं। ये 15 से 20 मिनट में अच्छे से तैयार हो जाएगा, अच्छे से स्टीम हो जाएगा। अब आप यहाँ पे प्रेशर कुकर में से मैंने इस आंवले को निकाल लिया है और बचे हुए पानी को मैंने सब्ज़ी में यूज़ कर लिया है। आंवला हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा माना जाता है, इसलिए जब ये विंटर में आता है तो ऐसे ही रेसिपी बनाकर आप इसको स्टोर कर सकते हैं, जैसी रेसिपी मैं अभी आपको बनाकर दिखा रही हूँ। अब इसके बाद अब आपको मिक्सी जार ले लेना है और उस मिक्सी जार में आप इन आंवले के टुकड़ों को डाल दीजिए। आंवला जब ठंडा हो जाएगा तभी आप उसके टुकड़े कीजिएगा। अब इसको पीस कर आप एक महीन सा पेस्ट बना लीजिए। वैसे तो ये आसानी से पिस जाएगा, लेकिन अगर आपको इसको पीसने में प्रॉब्लम हो रही हो तो आप 1 या 2 चम्मच इसमें पानी डाल सकते हैं। अब इसका एक फाइन सा पेस्ट बनाकर तैयार हो गया है। अब आप एक कढ़ाई ले लीजिए, उसमें आंवले के पेस्ट को निकाल लीजिए। अब मीडियम टू स्लो फ्लेम पर इसको थोड़ा सा भून लीजिए। इसको इतना भून लीजिएगा कि इसमें पानी की मात्रा बिल्कुल भी ना रहे और ये थोड़ा सूखा सूखा सा हो जाए। अब आप इसमें 300 ग्राम चीनी डाल दीजिए। जितना आंवला है हमको उसमें उतनी ही चीनी मिलानी होगी। अगर आप चीनी नहीं मिलाना चाहें तो उसकी जगह गुड़ या पिसी हुई मिश्री भी मिला सकते हैं। अब आप इसको भून लीजिए जब तक ये अच्छे से सिमट ना जाए। एक बात का ध्यान रखिएगा, इसमें तेल या घी हमें कुछ भी नहीं मिलाना है। अब इसके बाद इसमें आप स्वाद अनुसार नमक, काला नमक और एक बड़ा चम्मच आमचूर, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर इसमें मिला दीजिए और इसको स्लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब जब ये मिक्स हो जाएगा तब आप गैस के फ्लेम को ऑफ कर दीजिए और इसको ठंडा होने के लिए रख दीजिए। जब ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाएगा तभी आपको आसानी से इसकी छोटी गोली बनाकर आप तैयार कर सकते हैं। हाथ की मदद से आप इस पेस्ट को गोल शेप दीजिए, छोटी या बड़ी आप जिस तरह की जिस तरह की भी गोली बनाना चाहें बनाकर आप इसको एक प्लेट में निकाल लीजिए। अब यहाँ पर मैंने पिसी हुई शक्कर ली है, इसको मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है। इन गोलियों को मैंने चीनी के ऊपर अच्छे से लपेट दिया है। अब जब ये बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है तब मैं इनको एक कंटेनर में स्टोर कर लिया है। आप यह रोज़ एक खाएंगे तो आपको विटामिन सी आपके शरीर को बहुत मात्रा में मिलेगा और आप स्वस्थ भी रहेंगे। ऐसे ही मज़ेदार और झटपट बनने वाली रेसिपी देखने के लिए आप हमेशा TIPS WORLD channel से जुड़े रहिए।
अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि यह आसान सी रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए मिलती हूँ कल आप सबसे एक नई और आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। मेरी तरफ से आप सभी लोगों को जय श्री कृष्णा।